मेरे चैनल के साथ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। सबसे पहले मैं आप सबको धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप सबने मेरे चैनल को इतना पसंद किया और सपोर्ट किया। आप सब लोगों के इस प्यार के कारण ही मुझ में भी उत्साह रहता है कि मैं आप लोगों के लिए इस तरह के नए नए वीडियोस बनाऊं। तो आप अपना प्यार इसी तरह बरकरार रखिएगा मेरे साथ और मैं आपके लिए नए नए वीडियोस, इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाता रहूंगा। दोस्तों, आज हम अपनी अल्फाबेटिकल सीरीज को आगे बढ़ाते हुए बात करेंगे अंग्रेजी अक्षर W से शुरू होने वाले नाम वाले व्यक्तियों के स्वभाव के बारे में। अगर आपका नाम W अक्षर से शुरू होता है या आप इन लोगों के बारे में जानकारी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। सबसे पहले हम बात करते हैं इनके स्वभाव के बारे में। दोस्तों, इन लोगों का स्वभाव बिल्कुल अलग किस्म का होता है। जो काम एक बार मन में ठान लेते हैं, जिस काम को एक बार मन में तय कर लेते कि इसे करना है, तो उसे किसी भी हालत में ये पूरा कर कर ही मानते हैं। ये लोग अपना मनपसंद काम ही करते हैं और जो भी चीज चाहते हैं ये अपने जीवन में उसे अपने दम पर प्राप्त करते हैं। इनका स्वभाव थोड़ा नखरीला भी होता है। किसी भी चीज या काम को लेकर ये थोड़े नखरे करते हैं। ये लोग बहुत ही ज्यादा चूजी किस्म के होते हैं। बहुत जल्दी इनको कोई भी चीज पसंद नहीं आती। ये लोग हमेशा ऐसे ही लोगों के सर्कल में रहना पसंद करते हैं जो इनको पसंद करें। जो लोग इनको पसंद नहीं करते हैं ये लोग उन्हें भी नापसंद ही करते हैं और उनसे किसी भी प्रकार का व्यवहार नहीं रखना चाहते। हालांकि ये स्वभाव से नर्म होते हैं, परंतु कभी-कभी अपने स्वभाव में इतनी ज्यादा शक्ति लाते हैं कि सामने वाले को भी समझ नहीं आता कि आखिर बात क्या है। ये लोग साहसी और फुर्तीले होते हैं। W नाम वाले लोग जिद्दी भी होते हैं और कभी-कभी तो इनकी जिद इतनी बढ़ जाती है कि सामने वाले को कहीं ना कहीं इनमें घमंड दिखाई देता है। ये लोग हमेशा अपनी बात सबसे ऊपर रखते हैं और ऐसा कह सकते हैं कि ये हमेशा अपना सिक्का चलाना चाहते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं इनके करियर के बारे में। दोस्तों, ये लोग एडवेंचर्स वाले काम, रोमांचक काम करना पसंद करते हैं, चाहे हिमालय की चोटी पर जाना हो या समुद्र की गहराइयों में। ये लोग उस काम को जरूर करेंगे, बल्कि ये तो चुनते ही इस प्रकार के काम हैं जिनमें एडवेंचर और थ्रिल हो। जो काम आसानी से हो जाए वो काम तो ये हाथ में भी नहीं लेते। इन लोगों में जुनून बहुत होता है और इसीलिए ये पुलिस, आईएएस, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन जैसे काम और इसी से संबंधित कामों में ये लोग अपना करियर बनाते हैं, क्योंकि ये काम बहुत चैलेंज वाले होते हैं।
अपना ज्ञान बढ़ाने के लिए ये लोग हमेशा ज्ञानी और बुद्धिमान लोगों के आसपास रहते हैं, क्योंकि इनके आसपास ऐसा अनुकूल माहौल रहता है। तो ये अपने इन्हीं गुणों से एक दिन ऐसी ऊंचाइयों को भी छूते हैं जो हर किसी के बस की बात नहीं होती। लीडरशिप का गुण इन लोगों में होता है। लोग इनके पीछे चलते हैं और कारवा बनता चला जाता है। इस तरह के स्वभाव वाले डब्ल्यू नाम वाले लोग होते हैं। आइए अब जानते हैं इनके प्यार के बारे में। दोस्तों, इन लोगों के जीवन में प्यार की बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं होती है। जीवन की गाड़ी को चलाने के लिए एक एवरेज लिमिट तक प्यार से ही ये संतुष्ट हो जाते हैं। फिर भी कभी कभी ना ना करते भी ये प्यार कर बैठते हैं। सेक्स के प्रति इन लोगों का रुझान एक एवरेज लिमिट तक ही होता है। दोस्तों, ज़्यादा बोलना और बेफालतू की बातें करना इनको बिल्कुल पसंद नहीं आता। जितना काम उतनी ही बात ये लोग करते हैं। दोस्तों, प्यार के मामले में इनकी किस्मत समझ लो या फिर कुछ और, पर इनको जीवन साथी बहुत शानदार मिलता है और वो पूरी तरह से इनको संभाल लेता है। इनकी शादीशुदा लाइफ एवरेज होती है, परंतु अच्छे पार्टनर के कारण लाइफ मैनेज हो जाती है। ये लोग मस्त मौला टाइप के लोग होते हैं और जीवन में हमेशा मस्ती में रहते हैं। दोस्तों, अगर कोई इनको प्यार और हमदर्दी दिखाए तो ये लोग उससे प्रभावित नहीं होते, बल्कि ऐसा समझते हैं कि ये कहीं ना कहीं दिखावा कर रहा है और कहीं ना कहीं ये लोग शादी से पहले एक असफल प्रेमी साबित होते हैं। हालाँकि सब लोग ऐसे होते हैं, मैं ये नहीं कहता। मेरी बातें 80 से 90 प्रतिशत तक सही होने की मैं बात करता हूँ। बाकी कुछ लोग अपवाद भी होते हैं, पर अधिकतर लोगों के साथ ऐसा देखा गया है। दोस्तों, अब बात करते हैं इनके गुणों के बारे में। दोस्तों, नामुमकिन जैसे शब्द तो इन लोगों की डिक्शनरी में होते ही नहीं है। चाहे कैसा भी मुश्किल काम हो, कितना भी बड़ा काम हो, ये लोग उससे ना कर सके ऐसा होना तो लगभग इम्पॉसिबल होता है। अपने हर काम को ये जुनून की तरह, एक एडवेंचर की तरह करते हैं। हालाँकि बुढ़ापे में इनको तकलीफ़ होती है, क्योंकि जिस तरह की ज़िंदगी एडवेंचर वाली इन लोगों ने जवानी में जी हुई होती है, वो काम अब बुढ़ापे में नहीं कर सकते और इस बात की इनको मन में बहुत खींच रहती है। ये लोग अपने काम से काम रखते हैं और कभी दूसरों की ज़िंदगी में दखल नहीं देते और ना ही दूसरों को अपनी ज़िंदगी में दखल देने देते हैं और अपने इसी गुण के कारण ये सफल भी होते हैं, क्योंकि जो इंसान जीवन में अपने काम से काम रखता है उसको परेशानियों का सामना भी कम करना पड़ता है और सफलता भी ज़्यादा मिलती है। ये लोग पैसों को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं। कई बार स्थिति ऐसी आती है कि अगर चीज़ें चूज़ करनी पड़े कि कौन सी चीज़ को महत्व देंगे तो ये लोग पैसे को ही चुनते हैं और इसी वजह से इनको जीवन में सफलता भी मिलती है और रुतबा हासिल होता है। इन लोगों का थोड़ा अड़ियल किस्म का रवैया भी होता है, इसलिए इनके आसपास लोग कम ही नज़र आएँगे।
लेकिन फिर भी ये सफलता हासिल करते हैं, क्योंकि इनका जुनूनी स्वभाव और लीडरशिप वाला गुण इनको आगे बढ़ाता है। तो दोस्तों, ये थी W नाम वाले लोगों के बारे में कुछ जानकारी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर भी कीजिए इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में, ताकि सब लोग ये इंटरेस्टिंग वीडियो देख सकें। अगर आप किसी W नाम वाले व्यक्ति को जानते हैं तो मुझे कमेंट करके प्लीज़ बताइए कि आपको ये जानकारी कहाँ तक सही लगी। और दोस्तों, अभी तक आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में दी गई बेल को भी क्लिक कर दीजिए, ताकि आप मेरे आने वाले वीडियो सबसे पहले देख सकें। मेरी वीडियो को अंत तक देखने का और मेरे साथ जुड़े रहने का बहुत बहुत धन्यवाद।